हेलो एवरिवन एव वीडियो रे आमें ग्राविटेशन रो बहुत इंपर्टांट M.C.Q. डिसकोशन करीबा डिसकोशन करीबा पुर्बुरु को को टपिक बहुत बहुत इंपर्टांट ना केपलोस लो प्लानेटरी मोसन भेरी इंपर्टांट एठ्टु जेमतियले भी गो सत्राविटेशनन फील्डाविक देप्ट बहुत रीलेटेड कोश्चिन आशेची ग्रविटेसनल फील्डे पतेंशल एससे वेलोसिटी भरी जेटिसेटेशनारी सतलाइथ आ ओ टार ओर बहुतलास जेख्टानट एदविटालविट वेलोसिटी उक्रुवत जडेशना area scd is twice the shaded area sab if t1 is the time for the planet to move from c to d and t2 is the time for move from a to b then t1 equal to 42 t1 equal to 2t2 t1 equal to t2 t1 is greater than t2 आचा मते कोई ची जे गोडे planet सोन चारीपटे बुलू ची आव शीए shaded area t1 time ray c2 d जाइची t1 time ray c2 d जाइची आव t2 time ray a to b जाइची एड़ी लखाएची रेकोंदो c2 d t2 time ray जाइची sorry t1 time ray जाइची c2 d t1 time ray जाइची t2 is time move from a to b a to b होईची आपने करो t2 time ray जाइची area से कोई ची या रो एरिया ता मने s d c रो एरिया इस इक्वाल टु ट्वाइस a s b मुझ जाणी ची जे होची area velocity ता रथ या रो एरिया जेत्तिकी होवो जोदि time data पाइची समान थीवो तहाले या रो एरिया भी सेत्तिकी होवो किन्तु जे हेत्तु twice कोई ची ताले time period भी twice है जीवो त्यानु time period of s d c मने ए एरिया कभर कोरिया पाइची जेत्तिकी time लागुची केट टाइम लागुची t1 must be equal to एठीकी एरिया कभर कोरिया पाइची ताको तार डबल टाइम लागिवो तो हुची 2 हाँ जीवो तो हीता हा जीवा आपनुगरो रिलेस्वी एटा सेकनों क्राइम्ट प्रिंसिपोल में सेथि quindi इन्ना जीवो तो कम लुची को सुची एबाइची भी एा पानुगरो राइची ताको टेंसुट sum R 10 to the power 13 meter and 10 to the power 12 meter respectively. The ratio of time periods of the planet each. दीटा, planet raw, let's say planet 1 आओ, planet 2. तार रडियास मनने एउठु एतिकास ये इस्टांस को हुची, 10 to the power R1, R1 equal to let's say 10 to the power 13, R2, R1 equal to 10 to the power 13, R2 equal to, केते देच मत्ये 10 to the power 2 meter, okay, respectively. दी रेस्पेक्टिवली, दी रेस्यो अफ दे टाइम पिरियोड अफ दा प्लानेट, एटा हुची, आपना केपलोस थाड लो रू, थाड लो आशा आपरे, प्रिंसिपुल इस आपरे कामा करी भो, तो आपना केपलोस थाड लो रू प्रिंसिपुल होची, 10 to the power 13, divided by RQ केते देजी सार, 10 to the power 12, 12 meter, तो यारो Q, राइट, बर्तमानों उची, T1 by T2 मते पचाच, दी टाइम पिरियोड रेस्यो इक्वाल डू कटागोट यह गलो, 10 to the power, खाले 10 रो हीगो, 10 to the power 3, divided by 2, तो इटा ही जगो केते, 1000, 1000 रो स्कार रूट रोट ने, 10 root 10, तो राइट एंचर ऑप्शन B है जगो, next question दाखों सार, बहुत important question, important question, कौन देची ना, dependency of intensity of gravitational field E of earth with distance R from the center of earth is correctly represented by, आचा, gravitational field intensity with respect to distance सेंटर टू आउटसाइट केत्य होब आपनोंकु कोही बार आउची तेको एउठ हो एतिक थारो इंसाइट लेट से आर रेडियोस ओफ आर्थ होची एउख एतिका जेत्य बढ़े आर स्मोल आर तामाने ए भीत्रे जेतिकी आर्थ रो इंटेंशीटी होब स्मोल आर इज लेस देन केपिटाल आर सेत्य बढ़े आपनोंकुरो ग्राभिटेशनल इंटेंशीट रो फर्मुला काण ना इजी ग्राभिटेशनल इंटेंशीटी इक्वाल टू माइनस जी केपिटाल एम मास अफ आर्थ डिवाइड़ बाई आर्क्यू इन्टू आर्थ ए ह्से रो चै पो जिवाइड़ बाईड़ डिवा इंटेंशीटी शेत्य बढ़ी-बडि चालीः ग्िंतू जत्य बढ़े हुची आर बड़े इन्टेंशीटी आर्र हे जिवो शेत्य बढ़े इन्टेंशीटी इक्वाल टू माें लेकि वी जह और्ट्यक थी मिंदैखार एम मारो उची potential 0, gravitational intensity 0, next उची जेत्टे जेत्टे मू आर बड़ी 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 चाली वहाँ, किन्तु linear लियो वार्प दिपार वहाँ आनोची, तेनु ये straight line होब, आउ linearly बड़ी बड़ी चाला, negative direction, ओके? नेश्ट कोणा होब, once होची जेत्टे capital R ही गला से तड़े maximum ही जाओची, negatively maximum, तो सेटी होची केत्टे बड़ी तार value होब, एठी होची जोदी capital R हला, यार value एठी ही जीगो, minus gm divided by r square सर, ओके? एठा होची तार maximum value, नेश्ट होची काणा अबस, inversely square ही जाबरे काणिवर, inverse square हले, M ती type equation होची जीगो, तो कोट आज जीगो, option 8 आपनु गरा right answer ही जीगो, नेश्ट कोशी नेश्ट कोशी नेश्टे गुटू सार, इव दी mass of the sun, ओयर 10 times smaller, and the universal gravitational constant, ता मने g, को थाग होची अबस दीगो, और 10 times larger in magnitude, which of the following is correct, raindrops will fall faster, आचा, raindrop fast कोडिगो, की slow पोडिगो, तो कहा उपरे depend कोची, G उपरे, G equal उखाण, minus G capital M divided by R square, right, mass of the earth, radius of the earth, उपरे depend कोची, की तो देखाण्ट, G इटा directly proportional to G constant, ता मने universal gravitational constant, उपरे, जदी एई जी टा बढ़ी जाऊची ताहले डेफिनाइटिली जी बढ़ी जीवो, स्मल जी जदी बढ़ी जाऊची ताहले रेंड्रोप फोल्ट आभी कने जीवो, फास्टर हे जीवो, काहिकी एसलेरेशन बढ़ी गला, सेथिवाए एटा ठीक होची, ता प्रेकण कोची ना वाक्टिंग अन्दी ग्राउंड उड़ बिकम मोर डिफिकल्ट, एटा भी ठीक होची, जेहे तो जी बढ़ी जाईची, स्मल जी बढ़ी जाईची, तो एसलेरेशन द्यू टू ग्राभी बढ़ी गला, आर्थ प्रे वाक करिबा भी बहुत कस्ट होऊँ, टाइम परियोड इकटाइम परियोड आर्थ उड़ बढ़ी जाईची, टी इकटाइम परियोड आर्थ वाक्टिंग उड़ी ऑड़ी जाईची, स्मल जी बढ़ी बढ़ी ला, एट टोटाल टार्म डा कॉन होऊँ, कम इगओ काहेंगे, ना इन्वर्सीली प्रोपेशन आर्टाइम गर टानु एटा भी ठीक हो छी जी अना आर्थ विल नाट चेंज एटा कानु पोसिबूल जी जी है तु बढ़ुची स्मल जी भी सहिदिपाई बढ़ुची 10 ताइमस ज़गी है जाऊची ताहले 10 ताइमस स्मल जी भी है जीगो तर एटा हो ची आपना कर रॉण एँसर है जीगो जी अना आर्थ विल नाओ चांज एटा हो ची चांज हबू तर अप्शन D अपना कर रॉण एँसर है जगो अके next definition the density of newly discovered plant is twice that of earth the acceleration due to gravity at the surface of planet is equal to the surface of the earth if the radius of earth is r the radius of the planet would be okay the matthew huchi kan koichi in a newly density twice is that of earth let's say earth raw density huchi rho earth how planet raw density huchi rho p yanko vithra relation ka na na planet raw density ra two times planet earth raw density okay next huji ka na na huji acceleration due to gravity at surface of the planet is equal to that of the surface of the earth the acceleration let's say g e earth raw equal to g of planet okay zero formula ka na g equal to mu jani chi j capital g into m of mass of the planet divided by radius of the planet okay a two mou jodhi mass koo convert kariy mass equal to karno na huji rho into volume right rho into volume to a two mou jodhi lakhi bhi volume equal to karno rho into 4 by 3 pi rq okay taw vartma na huji ehti jat on eqe mou jodhi mou jodhi rqOH to fomula 1 pi r q over to r qo r qo r kuji jiboo karni square rho jiboo खाली मरू रही पढ़ी आशिला देखंतु एड़ी कंस्टांट टर्म पढ़ेला के बढ़ा हुची ए कंस्टांट टर्म को बाहर भुनी जांतु ए कंस्टांट टर्म को बाहर भुनी पढ़ांतु तो जी डिपेंड अपन कहा उपरे ना रो उपरे एंड आर स्कुयार उपरे आर्थ स्कुयर उपरे तव मुं बर्तमान लेखी पारी वी जे यहुची जी अफ प्लानेट बदलरे जी अफ आर्थ बदलरे मुं लेखी पारी वी रो आर्थ इन्टू रेडियोस अफ आर्थ रो स्कुवर इक्वाल टू कोणा शीओ ना रो फ प्लान्नेट इंटू रेडियोस अफ प्लान्नेट रो स्क्रेट तो बर्तमान मु लेक्षी पारीबी जह हुची दीटा कट्टी वाला थाली रोई वाला कोणो ना रेडियोस ओफ प्लानेट रेडियोस ओफ प्लानेट इक्वाल टू रेडियोस ओफ आर्थ सोरी यहीटी हुटे मिस करी जाइचि मूँँ ग्म डिवाइड़ वाई आर स्कुयार तो यहीटी हुची आर स्कुयार है जुओ एटा आपनां करो आर स्कुयार है एटा आर स्कुयार गोटे केंसल है जुओ क्यू उरू तो खाली रोई जुओ आर तो यहीटी मूँची रेडियोस स्कुयार बदलर रेडियोस ओफ प्लानेट इक्वाल टू रेडियोस ओफ आर्थ डिवाइड़ बाई टू सार तो रेडियोस ओफ आर्थ क टर्म्स ऑफ G, R and G. तो मुझ आनिची जह होची small g दो फर्मुला कोण G capital M divided by R square तो एठु मुझ अब दी मास को लेखी भी ताहाले कोण जो G R square divided by capital G. तो राइट अंशर कोट हाई जिवो? G R square divided by capital G. अप्शन बीटा राइट अंशर हाई जो. नेस्ट कोसिन देखुंद तो कोण गोई ची? ना दी हाइट अट वीच दी वेट अफ द बडी विकोंस 1 बाई 16th. इस वेट अन दी सर्फेस अफ आप रेडियोस आर इस करते है. तो बर्तमान देखुंदू ना मुँँ वेट इक्वाल्टू कोण जानेंची? Mg. वेट इक्वाल्टू Mg. तो मास्क कॉंस्टांट टर्म सेज्वाड नूँच दिन्यों तो कॉंस्टांट ही रहेवा. के बड़ो भेरी किया करीवा G. तेनु 1 बाई 16th माने बाई 1 प्लस HYR स्क्वेर. दले कोण अब GG कैंसल है गेला? उप्रुण नहीं जान्तू 1 प्लस HYR इक्वाल्टू 16 और HYR इक्वाल्टू 16-1 इक्वाल्टू 15. तो मतले काढ़ी वार अच्छी एक्वाल्टू 15R. तो राइट एंचर काणें जीवा, option B आपनेंगरा राइट एंचर काणें जीवा. पोस्टिन दो कम्दू, एक बड़ी मास M is taken प्रम आथ सर्फेस to the height equal to twice the radius R of the earth. दी change in potential energy of the body will be. आच्छा, आर्थ रा सर्फेस let's say, एक बड़ी रा मास होची small M, आउ आर्थ रा मास होची capital M. मुझ जत्ते बेड़े ए आर्थ रा सर्फेस एट बड़ी ओर डिस्टांस केथे? आर्डियोस पास एउठू, जत्ते रा 2R डिस्टांस नहीं जाऊची ताहले, एज उपोटेंशियाल डिस्टांस ताह, एज उपोटेंशियाल केते? मुझ आणची पोटेंशियाल एनर्जी negative of G capital M into small m divided by r आच्छा, यू इनिशियाल जत्ते रा सर्फेस उपरे थी वो, पोटेंशियाल एनर्जी केते थी वो आच्छा, यू इनिशियाल जत्ते रा सर्फेस उपोटेंशियाल जत्ते रा सर्फेस उपोटेंशियाल केते? ना हुची, कम अनने जानतु Gm तो हुची 3-2 करतेले, यू इटा खाले आज जीबो आपनांगरो 2gmm ओके, तो यू तेकी आशिकला, आच्छा, यू एन्सर देखंथू small g फोर्म रे देची small g इकलाटो मुखण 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 आची, g equal to minus gm divided by r square तो यू एठी कुटे मुखण देखंदी r multiply करदेविया, डिभाइड करदेविया, ता हले केते ही जीबो, 2gmm divided by 3r square इंटी कुटे r पके जीबो, तो यू एत्ती की बहुत दलर है, यू एत्ती की बहुत दलर है, य स्मॉल जीबो कही बहुत दलर है, तो यू एटा बदलर है, 2 by 3gm into r, यू एत्ती की बहुत आशिबो, तो राइट अंचर कुट आई जीबो, राइट अंचर अप्शन दी आपनाँगर, राइट अंचर आई जीबो, नेस्ट कोसिन देखंदी सा, देखंदी सा, देखंदी if a body is to be projected in direction, making an angle 45 degree to the vertical, then the sf velocity is, आचा, देखंदी, sf velocity देईची, ve equal to 11.2 km per second, शीए पचाची, जे मूल गोटे बदी कु जोती, projected करूची 45 degree दे, ताहले sf velocity केत्टे ही जीबो, कौन अब एंचर ये थर्ट करांथू, राइट अंचर कुटा ही जीबो, ना राइट अंचर 11.2 km पर सेकेंड ही रही बो, काहीं की, ना sf velocity कोनोशी, इंक्लिनेशन उपरे, डिपेंड करे नाहीं, तेनो राइट अंचर कुटा ही जीबो, अप्चन बी जीबो, ना राइट अंचर, ना राइट अंचर, ना से इस साटलाइट, S is moving in an elliptical orbit around the earth, the mass of the satellite is very small compared to the mass of the earth, then the linear momentum of S remain constant in magnitude, the acceleration of S is always directed towards the center of the earth, the angular momentum of S above the center of the earth changes in direction, but its magnitude remain constant, the total mechanical energy of S varies periodically with time, अच्छा, गुटे हुची, सेटलाइट होची, ये की, आर्थ चारी पोटे बुलुची, तैनो ये उप्चन बीत्रू को उटा, राइट अंचर राइट अंचर अबो, ना देखंगो, जेते वडे सेटलाइट मु ना, the acceleration of S is always directed towards the center of the earth, अप्चन बीता आपनों गरो, राइट अंचर हेज़ेगो, नेस्ट कोण, एटा हुची, आपनों पाइँ हम्वार्क, आपनों निहाती भाबरे, यार अंचर बाहर करीवे, आउ कमेंट सेशन रे मते, लेखी की जणेवे, आउ कोण नेस्ट वीडियो दरकार सेटा भी कमेंट सेशन रे लेखी की जणा, तो दले काली की मुह होची से नेस्ट वीडियो रो MCQ आणी भी, तो लास्ट रे जाओ जाओ कोण कोई भी मुह आपनोंको, ना, थेंक्यू, धन्यवाद, आपनों वीडियो देखी ले, नीजे प्राक्टिस कोले, आउ कम झाल